हेलो बच्चों, पढ़ाई से प्रतियोगिता तक के कार्यक्रम में मिशन शिक्षण संवाद टीम आप सभी बच्चों का स्वागत करती है। बच्चों, आज हमारा हिंदी व्याकरण में शीट क्रमांक है आठ और इसका जो प्रकरण है यण संधि है, जूनियर स्तर। चलिए शुरू करते हैं। पहले बच्चों हम यण संधि की परिभाषा को देख लेते हैं। जब इ ई के आगे कोई विजातीय विजातीय यानी कि असमान स्वर होने पर इ ई का क्या बन जाता है, वो काय में बदल जाती है, ये में बदल जाती है। तब उ ऊ के आगे किसी विजातीय स्वर के आने पर उ ऊ को काय में बदल जाता है, वो वा में बदल जाता है। और जब रा के आगे किसी विजातीय स्वर के आने पर रा जो होता है वो रा में बदल जाता है। इन्हें यण संधि कहते हैं। इस प्रकार बच्चों हम देखते हैं कि जब इ ई उ ऊ र के आगे कोई भिन्न स्वर यानी कि दूसरा स्वर आता है तो ये स्वर ही आता है, है ना, व्यंजन नहीं। देखिए स्वर आता है तो ये क्रमशः या, वा, रा और ला में परिवर्तित हो जाते हैं। इस पर इस परिवर्तन को ही क्या कहते हैं बच्चों, यण संधि कहते हैं। यण संधि के उदाहरण हैं कि परि प्लस आवरण तो पर्यावरण। अब अगर हम इसका पहला पद देखते हैं परि है और इसमें क्या है, इसमें ई आ रही है प्लस, और इस इसका जो दूसरे पद का जो पहला पहली ध्वनि है वो है आ, तो ई प्लस आ मिलकर क्या बन गया है, उसने काय का किसमें बदल गया है, वो या में बदल गया है। तो परि आवरण का क्या हो जाएगा, पर्यावरण। अति प्लस अधिक अत्यधिक, वी प्लस आकुल व्याकुल, अधि प्लस अक्ष अध्यक्ष, प्रति प्लस अय प्रत्यय, अभि प्लस अर्थी अभ्यर्थी, परि प्लस अटन पर्यटन, वधु प्लस आगमन वधवागमन। चलिए इसके अन्य उदाहरण देख लेते हैं। अनु प्लस अय अन्वय, अनु प्लस ईक्षा अन्वीक्षा, सु प्लस अस्ति स्वस्ति, धातु प्लस इक धात्विक, सु प्लस आगत स्वागत, पितृ प्लस आनंद पितरानंद, मातृ प्लस आज्ञा मात्राज्ञा, पितृ प्लस आज्ञा पितराज्ञा, मात्रा देश प्लस मात्र, मातृ प्लस आदेश मात्रादेश, मात्र प्लस आज्ञा मात्राज्ञा। चलिए बच्चों हम इसको कुछ उदाहरणों से समझते हैं। पहला है, इसके कुछ नियम होते हैं, वो नियम हम देख लेते हैं। पहले नियम में हम लेते हैं ई प्लस आ बराबर या। ई प्लस आ मिलकर क्या बन जाता है हमारा, या बन जाता है। तो जैसे मैं आपके सामने एक शब्द बोल रही हूँ, अधि अध्याय। तो ये अध्याय जो है इसकी अगर हम संधि विच्छेद करेंगे तो अधि प्लस आय बन जाएगा। <clears throat> अधि प्लस आय यानी कि इसका जो पहला पद है उसकी जो आखिरी ध्वनि है वो है ई, और दूसरे पद की जो पहली ध्वनि है वो है आ। अब ई और आ वह दो स्वर हैं जिनसे मुख्यतः संधि करने पर, इन दोनों शब्दों का संधि करने पर ही तो परिवर्तन आया है, है ना। इसमें परिवर्तन आ जाता है। जब दो शब्दों की संधि हो रही है तो ये दोनों स्वर मिलकर क्या बना देते हैं, हमारा या बना देते हैं। जैसे अधि और या का अध्याय बन जाता है। अतः यह जो उदाहरण है ये काय का उदाहरण है, हमारा यण संधि का उदाहरण हुआ। अब दूसरा देखते हैं, इसमें इ प्लस आ बराबर भी क्या होता है, या ही होता है। इति प्लस आदि, यदि हम इसको, इस संधि को मिलाएंगे तो इसका एक शब्द बनेगा इत्यादि। अब इस इत्यादि की यदि हम संधि करेंगे, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, इति प्लस आदि बनेगी। अब इसका जो पहला पद है उसकी जो आखिरी ध्वनि है वो है ई, और जो इसका दूसरा पद है उसकी जो पहली ध्वनि है वो है आ। अब ई एवं आ वह दो स्वर हैं जिनमें संधि करने पर शब्दों में परिवर्तन आया है। जब दो शब्दों की संधि हो रही है तो ये दोनों स्वर मिलकर क्या बना देते हैं, या बना देते हैं। तो इति प्लस आदि का क्या बन जाएगा, इत्यादि बन जाता है। तो ये स्वर, ये ये जो उदाहरण है ये भी काय का उदाहरण हुआ, यण संधि का ही उदाहरण हुआ। अब तीसरा हम देखते हैं, इ प्लस अ बराबर क्या होता है, या होता है। अब इसको देख लेते हैं कि इसमें एक है अति आवश्यक, है ना, ये शब्द है अति आवश्यक। अब हम अगर इसकी संधि करते हैं तो अति प्लस आवश्यक, ये हुई इसकी संधि। तो इसमें जो पहला पद देखते हैं वह है अति, तो उसकी जो पहली आखिरी ध्वनि है वो है ई, और जो दूसरा पद है उसकी जो पहली ध्वनि है वो है आ। ई और आ का मिलान, जैसे कि हमने अभी ऊपर बताया आपको, ई और आ जो मिलकर क्या बन जाता है, या बन जाता है। तो अति प्लस आवश्यक क्या लिखा जाएगा, अति आवश्यक लिखा जाएगा। यानी कि जैसे कि मैंने अभी आपको इससे पहले बताया, ई और आ जो है वो दो स्वर हैं जिनसे, जिनकी संधि करने पर शब्दों में परिवर्तन आ जाता है। जब दो शब्दों की संधि हो रही है तो ये दोनों स्वर मिलकर क्या बन जाते हैं, क्या बना देते हैं, या बना देते हैं। तो अति प्लस आवश्यक का जो है अति आवश्यक बन जाता है। तो यह उदाहरण हमारा काय का माना जाएगा, यण संधि का उदाहरण माना जाएगा। अब दूसरा देखते हैं इसका, दूसरे में क्या है नियम में कि ई प्लस अ बराबर या बनता है।
इसका भी एक शब्द ले लेते हैं, चलिए हम अध्ययन। अब अध्ययन की अगर हम संधि करते हैं तो अधि प्लस अयन है ना। तो अधि में जो पहला पहला पद है वो अधि है, इसकी जो आखिरी ध्वनि है वो है इ, और जो दूसरा पद है उसकी जो पहली ध्वनि है वो है अ। तो इ प्लस अ मिलकर क्या बन जाता है हमारा, या बन जाता है। यानी कि ई एवं अ वह दो स्वर हैं जिनमें मुख्यतः संधि करने पर शब्दों में क्या आ रहा है, परिवर्तन आ रहा है। जब दो शब्दों की संधि हो रही है तो ये दोनों स्वर मिलकर क्या बन जाते हैं, य बन जाते हैं। तो अधि प्लस अयन का क्या लिखा जाएगा, अध्ययन लिखा जाएगा। तो ये भी हमारा क्या हुआ, ये भी यण संधि का ही उदाहरण हुआ। अब एक और देखते हैं कि ई प्लस ए बराबर क्या बन जाता है, ये के बन जाता है। अब इसका एक उदाहरण देखते हैं कि एक शब्द है प्रत्येक। प्रत्येक के यदि हम संधि करते हैं तो प्रति प्लस एक होता है। तो प्रति पहला पद हुआ जिसकी आखिरी ध्वनि है वो ई, और दूसरा पद है एक जिसकी पहली ध्वनि है ए। तो इसमें क्या हुआ कि ई प्लस ए बराबर मिलकर क्या बन जाता है, ये में परिवर्तित हो जाता है। ई एवं अ ए जो है वो क्या है, दो ऐसे स्वर हैं जिनमें मुख्यतः संधि करने पर शब्दों में परिवर्तन आ रहा है, है ना। जब दो शब्दों की संधि हुई होती है तो ये दोनों स्वर मिलकर कौन सा वो बना देते हैं, कौन सा स्वर बना देते हैं, य स्वर बना देते हैं। तो अधि प्लस अयन का क्या लिखा जाएगा, अध्ययन लिखा जाएगा। और जैसे प्रति प्लस एक क्या लिखा जाएगा, प्रति एक लिखा जाएगा। ठीक है, अब चलिए देखते हैं कि इसका तीसरा नियम क्या है। उ प्लस ए बराबर काय में कन्वर्ट हो जाता है, वो बदल जाता है, व में बदल जाता है, यानी कि आधा आधे वर्ण में बदल जाता है वो। जैसे अन्वेषण, तो अन्वेषण की यदि हम संधि करते हैं तो अनु प्लस एषण होता है। तो अनु की जो पहला पद है या अनु, तो उसकी जो आखिरी ध्वनि है वो है उ, और जो दूसरा है, दूसरा पद है एषण, उसकी जो पहली ध्वनि है वो है ए। तो उ और ए प्लस मिलकर देखिए जैसे कि ऊपर लिखा हुआ है व में बदल जाता है, तो हमारा क्या होगा, अन्वेषण। कैसे लिखा जाएगा ये, अन्वेषण।
ओ प्लस ई बराबर क्या मिल, मिलकर बन जाता है? वी बन जाता है, है ना। चलिए अब इसको देख लेते हैं। इसका एक शब्द है अन्वित। तो इसका जब इसकी जब हम संधि करते हैं तो अनु प्लस इत, है ना। तो पहला पद क्या हुआ? अनु, जिसकी पहली ध्वनि है उ, और दूसरा पद क्या हुआ? इत, उसकी जो पहली ध्वनि है वो क्या है? पहले पद की आखिरी ध्वनि क्या है? उ, और जो दूसरा पद है इसकी जो पहली ध्वनि है वो है ई। अब जैसे ऊपर लिखा हुआ है उ प्लस ई मिलकर क्या बन जाता है? वी बन जाता है। तो क्या लिखा जाएगा? अनु प्लस इत क्या लिखा जाएगा? अन्वित। ई एवं आ वह दो स्वर हैं जिनसे मुख्यतः क्या होता है? संधि करने पर शब्दों में परिवर्तन आ जाता है। जब दो शब्दों में दो शब्दों की संधि हो रही है तो ये दोनों स्वर मिलकर वी बना देते हैं। अनु प्लस इत का क्या बन जाएगा? अन्वित बन जाता है। अतः ये उदाहरण भी है, ये उदाहरण भी काय का उदाहरण है, यण संधि का ही उदाहरण माना जाएगा या है। बच्चों, इससे पहले की शीट में हमने आपको कुछ कार्य करने के लिए दिया था। चलिए हम शीट क्रमांक सात के उत्तर देख लेते हैं। पहला इसका उत्तर है कि जब अ ऑबलिंग आ स्वर का मेल यानी कि संधि करने के बाद वाले ए और ए से होता है तो इन दोनों स्वरों के स्थान पर ए हो जाता है, अर्थात आ प्लस आ प्लस ए ओबलिंग ए बराबर क्या हो जाता है? ए। इसी प्रकार आ ओबलिंग आ के बाद अ ओबलिंग अ स्वर मिले तो ओ हो जाता है, अर्थात आ ओबलिंग आ प्लस अ ओबलिंग अ बराबर ओ। तो इस प्रकार की संधि को क्या कहते हैं? वृद्धि संधि कहते हैं। इसका दूसरा उत्तर है कि आ प्लस ओ बराबर ओ के तीन उदाहरण लिखिए। तो तीन उदाहरण हैं जलोद, जलोघ यानी कि जल प्लस ओघ, परमोज, परम जमा ओज, जलोस, जल प्लस ओस। बच्चों, आज फिर हम आपको कार्य करने के लिए दे रहे हैं, आप अच्छे से कीजिएगा। पहले आप इस वीडियो को देखकर इसमें से यण संधि की परिभाषा जो है वो लिखनी है। पहला इसका प्रश्न है कि यण संधि की परिभाषा लिखिए, आप वो लिखिएगा। दूसरा प्रश्न है इसका कि यण संधि का नियम नंबर दो लिखिए। जो इसका नियम नंबर दो है वो आपको लिखना है। तो ये था बच्चों आज का वीडियो जिसे आपने अच्छे से देखा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।